हेलो दोस्तों, मैं रवि मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं Commerce 2.0 में एक बार फिर इकोनॉमिक्स के एक नए सीरीज से, इकोनॉमिक्स के एक नए वीडियो से। आज हम लोग पढ़ेंगे economics and introduction. Economics and introduction, अर्थशास्त्र एक परिचय, अर्थशास्त्र एक परिचय। अर्थशास्त्र के परिचय के बारे में सबसे हम लोग हम सबसे पहले जानते हैं कि इकोनॉमिक्स जो ये वर्ड ही है, इकोनॉमिक्स जो शब्द है ये ग्रीक शब्द ओइकोनोमिया से आया है। ग्रीक शब्द ओइकोनोमिया से आया है, जिसका मतलब होता है हाउस होल्ड मैनेजमेंट। जब इकोनॉमिक्स का इवोल्यूशन हो रहा था, अब इकोनॉमिक्स का विकास हो रहा था, तो इकोनॉमिक्स का दायरा हाउस होल्ड मैनेजमेंट तक ही सीमित था, घर का प्रबंध तक ही सीमित था। तभी 1776 में एक अर्थशास्त्री आए जिनका नाम था एडम स्मिथ, जिनका नाम था एडम स्मिथ। इन्होंने एक किताब लिखा, इन्होंने एक किताब लिखा an inquiry into the nature and causes of wealth of nation. जब इकोनॉमिक्स का दायरा हाउस होल्ड मैनेजमेंट तक ही सीमित था, जब इकोनॉमिक्स का दायरा हाउस होल्ड मैनेजमेंट तक ही सीमित था, तो पहली बार 1776 में एक अर्थशास्त्री हैं जिनका नाम था एडम स्मिथ, उन्होंने एक किताब लिखा, एक बुक लिखा, an inquiry into the nature and causes of wealth of nation. इस किताब को लिखने के कारण हमें इकोनॉमिक्स पढ़ने और पढ़ाने का एक सिलेबस मिल गया, इकोनॉमिक्स पढ़ने और पढ़ाने का एक सिलेबस मिल गया। इसीलिए एडम स्मिथ को हम लोग फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहते हैं, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहते हैं, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहते हैं। इस किताब में इन्होंने इकोनॉमिक्स का भी परिभाषा दिया। इस किताब में an inquiry into the nature, इस किताब में इन्होंने एक एडम स्मिथ ने इस, इस an inquiry into the nature नामक किताब में इन्होंने इकोनॉमिक्स का डेफिनेशन भी दिया। क्या दिया डेफिनेशन? कि economics is a science, economics एक विज्ञान है, विच जो डील्स विथ वेल्थ अलोन, जो केवल संबंध रखता है किससे? धन से। इकोनॉमिक्स, इनका कहना था कि इकोनॉमिक्स एक विज्ञान है जो केवल धन से संबंधित रखता है, जो केवल धन से संबंध रखता है। यहाँ वेल्थ का मतलब धन, वेल्थ का मतलब इन्होंने क्या कहा है कि material goods which is tangible is in nature, वो मटेरियल गुड्स जो कि टेंजिबल इन नेचर होता है, जिसको टेंजिबल का मतलब होता है जिसको हम लोग देख सकते हैं, छू सकते हैं और उसको बेच खरीद के पैसे में कन्वर्ट कर सकते हैं। शास्त्रियों में मतभेद है। कहा जाता है ये भी कि, अ, अभी तक 15,000 से ज़्यादा परिभाषाएं डेफिनेशन इकोनॉमिक्स के दी जा चुकी हैं, लेकिन जैसे ही एडम स्मिथ का कहना था कि इकोनॉमिक्स एक विज्ञान है जो केवल धन से संबंधित है, तो एक अर्थशास्त्री थे प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल, जो कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के अर्थशास्त्री थे। 1890 में उन्होंने एक किताब लिखा था प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र का सिद्धांत नामक एक किताब लिखा था 1890 में प्रोफेसर अल्फ्रेड मार्शल ने। इन्होंने आलोचना किया, क्रिटिक किया एडम स्मिथ का, कि एडम स्मिथ का कहना था कि, अ, इकोनॉमिक्स एक विज्ञान है जो केवल धन से संबंध रखता था। ये इस बात से अल्फ्रेड मार्शल साहब सहमत नहीं थे। इनका कहना था कि इन्होंने प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स नामक बुक में जो जब अपना डेफिनेशन दिया तो इन्होंने कहा कि ऑल those activities, वो सारे एक्टिविटीज़ which are done, जो हम लोग करते हैं टू अक्वायर मटेरियल गुड्स, हम लोग कोई भी काम करते हैं धन संपत्ति कमाने के लिए ही करते हैं। लेकिन एडम स्मिथ साहब कहते हैं कि मटेरियल गुड्स एंड सर्विसेज कमाने के लिए ही करते हैं, धन संपत्ति कमाने के लिए ही कोई भी एक्टिविटीज़ हम लोग करते हैं, लेकिन which are, which are promote welfare of mankind, और वो धन संपत्ति क्या करता है, हमारे वेलफेयर ऑफ मैनकाइंड माने मानव कल्याण को बढ़ाता है। Which are promote welfare of mankind, जो क्या करता है, मैनकाइंड को, जो हमारे ह्यूमन बींग्स हैं उनको प्रमोट करता है। इनका कहना था, इन्होंने अपने आलोचना में कहा एडम स्मिथ के बारे में, आलोचना में कहा, मार्शल सेज that, कहा कि wealth is only the means, wealth is only the, wealth is only the means, धन तो केवल साधन है, धन तो केवल साधन है, not the ends, सब कुछ नहीं है। एक्चुअली दरअसल ends are the human welfare, इन्होंने कहा मानव कल्याण ही सब कुछ है, धन कमाने, धन तो केवल हमारा एक साधन है, धन तो केवल एक साधन है। अंतिम मनुष्य का अंतिम लक्ष्य क्या होना चाहिए, मानव कल्याण होना चाहिए। इन्होंने आलोचना में ये बात कहा था कि wealth is only the means, धन तो केवल साधन है, ends are actually ends are the human welfare, ends मनुष्य का क्या होना चाहिए, मानव कल्याण होना चाहिए।